कैसे हैं मेरे प्यारे भाइयों, I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज के हम लोग इस नई वीडियो में heron's formula सीखने वाले हैं। heron's formula कैसे अप्लाई किया जाता है, heron's formula से हम लोग एरिया कैसे निकालते हैं, तो आज के हम लोग वीडियो में यही सीखने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर बने रहिएगा। देखिए आपके सामने एक त्रिभुज के फिगर बनाए हैं। अगर देखिए किसी त्रिभुज में लंब और आधार दिया रहता है, किसी त्रिभुज में लंब और आधार दिया रहता है यानी ऊंचाई और बेस दिया रहता है, तो आप लोग उसका एरिया निकाल लेते, एक बटा टू बेस गुणे हाइट करके एरिया निकाल लेते हैं। लेकिन यदि आधार और ऊंचाई नहीं दिया रहे तो हम लोग एरिया कैसे निकालेंगे, तो आज की इस वीडियो हम लोग यही सीख जाएंगे। इस कोई ज़्यादा भारी ये मतलब टॉपिक नहीं होता है, बहुत हल्का heron's formula, नाम ही है इसका heron's formula. ध्यान से समझिएगा, heron's formula है ये, अब कोई भारी नहीं है, बहुत आसानी से इसका फॉर्मूला निकल जाता है। आप लोग को रूट निकालने आना चाहिए। तो ध्यान से समझिएगा heron's formula कैसे निकालते हैं, उसका सूत्र क्या होता है। तो सबसे पहले इस त्रिभुज पर देख लेते हैं। इस तरह के आप सभी मतलब जो भी त्रिभुज के तीनों साइड दिया रहेगा, तीनों भुजा दिया रहेगा, उसी तीनों भुजा पर हम लोग क्या करते हैं, उसी तीनों भुजा के आधार पर यानी उसी तीनों साइड से हम लोग एरिया निकाल लेते हैं। तो देखिए एरिया कैसे निकाल लेंगे। ये एक त्रिभुज हो गया, त्रिभुज हो गया तो इसमें साइड लेना पड़ेगा। सपोज डेट ले लिए ए के सामने वाला स्मॉल ए साइड इसका है, ये साइड देख रहे हैं, ये स्मॉल ए है, यानी ए के सामने वाला स्मॉल ए ले लिए, बी के सामने हम स्मॉल बी ले लिए, यहां से हम स्मॉल बी ले लिए और ये सी के सामने स्मॉल सी ले लिए, ये स्मॉल सी साइड है। ये आपके बुक में दिया रहेगा, ए बी सी के मान कुछ भी दिया रहेगा। हम एग्जाम्पल लेंगे इस पर और एग्जाम्पल से भी आप सभी को समझाने की कोशिश करेंगे। तो देखिए ए बी और सी एक त्रिभुज ले लिए हैं जिसकी भुजा small A small B small C है। त्रिभुज के तीनों भुजा के माप दिया रहेगा, छः सात आठ कुछ भी दिया रहेगा, दस ग्यारह पच्चीस कुछ भी दिया रहेगा। त्रिभुज के साइड आप लोग को एरिया निकालना है, यही ए बी सी के मान दिया रहेगा। तो सबसे पहले हम लोग सेमी पैरामीटर निकालने की कोशिश करेंगे, यानी अर्ध परिमाप। सबसे पहले हम लोग अर्ध परिमाप निकालेंगे। अर्ध परिमाप को सेमी पैरामीटर हम लोग बोलते हैं, जिसे एस द्वारा डिनोट बोलते हैं, डिनोट करते हैं। अर्ध परिमाप को एस द्वारा डिनोट करते हैं। त्रिभुज के परिमाप क्या होता है, सम ऑफ थ्री साइड।
Sum of all side बोल सकते हैं या थ्री साइड बोल सकते हैं। तो ये तीनों साइड हम लोग ऐड कर देंगे तो इसका पैरामीटर निकलेगा, यानी small A small B small C, ये तीनों ऐड किए तो ये पैरामीटर हुआ, यानी पैरामीटर कहने के मतलब परिमाप हुआ। परिमाप बोले चाहे परिधि बोले चाहे परिमिति बोले, तीनों एक ही होता है, समझे। तो समझिए ए बी सी जोड़ेंगे तो परिमाप हो गया। अर्ध परिमाप के मतलब परिमाप, परिमाप का आधा यानी बटे में टू कर देंगे। तो अर्ध परिमाप लिखेंगे हम लोग A plus B plus C बटे में टू, यानी ये अर्ध परिमाप हुआ, समझे। heron's formula अप्लाई करने से पहले सबसे पहले हम लोग सेमी पैरामीटर ज्ञात करेंगे, यानी अर्ध परिमाप निकालेंगे। अर्ध परिमाप निकालने के बाद अब त्रिभुज के फार्मूला अप्लाई करेंगे। त्रिभुज के फार्मूला क्या होता है, त्रिभुज का क्षेत्रफल की फार्मूला क्या होता है, उसी को हम लोग heron's formula भी बोलते हैं, समझें। तो यहीं पर लिख देते हैं त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज के फिगर बना ले या डायरेक्ट त्रिभुज लिख देते हैं, त्रिभुज का क्षेत्रफल। यही heron's formula होता है जो ये लिखने जा रहे हैं, इसी के नाम है heron formula. Under root S, S लिखेंगे, एस के मतलब अर्ध परिमाप, जो ये अर्ध परिमाप निकाले हैं ना यहीं पर लिखेंगे S, S into S minus A, यानी जो तीनों साइड रहेगा उसको एस माइनस ए मान लेंगे, एस माइनस बी और एस माइनस सी कर लेंगे, समझे। यही heron's formula है, S into S minus A, S minus B, S minus C, यही heron's formula है, समझ गए। तो देखिए यही heron's formula. अब इस पर क्वेश्चन कैसे बनाते हैं, इससे ज़्यादा इसमें कॉन्सेप्ट नहीं है। heron's formula यही बहुत छोटा टॉपिक है ये, आप लोग को ये फार्मूला याद रहेगा तो आसानी से क्वेश्चन भी बना लेंगे, समझे। तो ये फार्मूला भी याद रखिएगा और साथ ही साथ ये अर्ध परिमाप मालूम होना चाहिए। इसको लिख सकते हैं area of triangle, area of triangle ये होता है सेमी पैरामीटर, अर्ध परिमाप सेमी पैरामीटर इसे बोलते हैं। एरिया ऑफ ट्रायंगल यानी त्रिभुज के क्षेत्रफल। तो यही फार्मूला एक एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग समझते हैं। तो इसे आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें ताकि एग्जाम्पल, अब एग्जाम्पल बतलाने वाले इसे अब हम मिटाएंगे, समझे। तो एग्जाम्पल देखिए, हम साइड इसका अलग अलग लेते हैं, आप लोग इसे उतार लिए होंगे। तो देखिए हम इसके जगह पर साइड अलग अलग ले लेते हैं, ए बी सी की जगह पर ले लेते हैं दूसरा। सपोज डेट हम ले लेते हैं सत्रह पच्चीस और चौबीस, या सत्रह पच्चीस और छब्बीस ले लेते हैं। सपोज डेट यही ले लिए और ले लेते ये सेंटीमीटर में है, अगर इसी का बोलेगा एरिया निकालने के लिए तो इसमें तो लंब और आधार दिया नहीं है, लंब और आधार है नहीं इसमें, तो लंब और आधार नहीं है तो एरिया निकालेंगे कैसे? तो इसी फॉर्मूला को यूज करके हम लोग निकालेंगे। अंत तक देखिएगा, समझ में आएगा, बारीकी से समझते चलिएगा। देखिए तीनों साइड दिया हो तो आंख मूंद करके heron's formula अप्लाई कीजिए, heron's formula अप्लाई करेंगे तो बन जाएगा। तो देखिए इसमें भी ए बी सी ले लिए, ए के सामने वाला ये ए हो जाएगा, ये बी के मान हो जाएगा, ये सी के मान हो जाएगा। हालांकि इसमें कोई भी ए बी सी मानिए, कोई आंसर में प्रभाव नहीं पड़ने वाला है, समझे। तो सबसे पहले निकालेंगे क्या हम लोग, अर्ध परिमाप। क्या निकालेंगे, अर्ध परिमाप। अर्ध परिमाप होता क्या है, तीनों साइड को जोड़ करके दो ले भाग दे देंगे तो अर्ध परिमाप निकल जाएगा। heron's formula मिटा रहे हैं ये, देखिए ध्यान से, ध्यान से समझे। A plus B plus C यानी कर देंगे 25 प्लस 26 प्लस 17, 25 26 17 दोनों को ऐड करके दो से भाग दे देंगे तो एस का मान निकलेगा। एस के मतलब सेमी पैरामीटर यानी अर्ध परिमाप। तो देखिए क्या होगा, 25 और 26 जोड़िएगा तो 25 25 50 एक इक्यावन में 7 जोड़ दीजिए, इक्यावन में 7 ऐड करेंगे तो क्या होगा, अंठावन दस अड़सठ, पच्चीस पच्चीस पचास एक इक्यावन इक्यावन सात अंठावन, अंठावन दस अड़सठ, अड़सठ में दो से भाग करेंगे ये कट जाएगा, तो ये कितने बार में कटेगा, 34 यानी 34 बार में, यानी एस के मान क्या हो गया, 34 हो गया। तो हमको त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है ना, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए heron's formula फिर लिखेंगे यहाँ पर। तो heron's formula त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है आप लोग को मालूम होना चाहिए। त्रिभुज का क्षेत्रफल रूट के अंदर S into S minus A, S minus B और एस माइनस सी। इस एस बराबर यहाँ लिख लेते हैं, एस बराबर निकला है 34, यानी चौंतीस दूनी के अड़सठ था, यही निकला। S minus A, S minus B और एस माइनस सी है, और एस के मान इसमें पुट करिए आप लोग। तो देखिए एस क्या निकाले हम, 34, एस के मान 34 है तो 34 लिखेंगे यहाँ पर। 34 के बाद देखो एस माइनस ए है, 34 माइनस ए, ए का मान 25 है, हालांकि कोई भी ले सकते हैं ए बी सी, कोनो प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। तो ए के मान 25 रखेंगे इंटू एस माइनस बी, तो एस के मान 34, 34 माइनस बी रख लेंगे, क्या चीज हो जाएगा 26।
Into S minus C, S है थर्टी फोर यानी चौंतीस, माइनस सी, सी क्या है सत्रह है, रख लिए, यही पॉइंट रख लिए। अब इसको सोल्व करने पर कट कुट करके जो भी आएगा वो लिखा जाएगा। दिखाई दे रहा होगा आप सभी को नीचे, ध्यान से समझिए कैसे होगा, दिखाई दे रहा है यहाँ पर। अब देखिए इसको कैसे निकालेंगे, चौंतीस है तो चौंतीस लिखेंगे गुणे, चौंतीस से पच्चीस घटाएंगे तो क्या बचेगा नौ गुणे, चौंतीस से छब्बीस घटाएंगे तो बचेगा आठ गुणे, चौंतीस से सत्रह घटाएंगे तो क्या बचेगा सत्रह ही बचेगा। अब इसको देखिए थोड़ा तरीका से हल करना पड़ेगा, इसके नीचे भी दिखाई दे रहा है। अब समझो हम गुणा नहीं करेंगे यहाँ, देखिए हमको रूट निकालना, हम जानते हैं रूट दो पर एक निकाल देता है, जैसे चार रहता है, चार को हम लोग दो गुणे दो करेंगे तो ये क्या होगा रूट दो निकल जाएगा कि नहीं, यानी चार का रूट दो निकलता है, दो पर एक निकल जाता है, तो फालतू गुणा करना टाइम की बर्बादी होता है एग्जाम में। तो देखिए चौंतीस है तो चौंतीस को हम लिख सकते सकते हैं ना सत्रह गुणे दो, तोड़ देंगे इसको, तीन है तो तीन निकल जाता है, नौ तीन निकल जाता है, तीन गुणे तीन कर दो भाई साहब सहूलियत के लिए। आठ को क्या लिख सकते हैं हम लोग, सोचिए, आठ को लिख सकते हैं दो गुणे दो गुणे दो, और सत्रह है तो सत्रह तो लिखिए लेंगे। देखिए दो ठो सत्रह हो गया, एक सत्रह यहाँ पर और एक सत्रह यहाँ पर दिखाई दे रहा है, यहीं पर सत्रह लिख लेंगे हम लोग, समझे। अब एक सत्रह तो निकाल दिए, देखिए दो यहाँ भी है दो यहाँ भी है, तो दो गो दो है तो एक गो दो निकल जाएगा बाहर गुणे, फिर दो देखिए यहाँ पर है, फिर दो यहाँ पर, एक और दो निकल जाएगा बाहर गुणे, तीन यहाँ पर है, तीन यहाँ पर है, तो एक तीन बाहर निकल जाएगा। इन सभी को अब हम लोग गुणा कर देंगे और गुणा करने के बाद आएगा कितना, तो गुणा कर लीजिए, सत्रह दूनी के चौंतीस, और चौंतीस ले दो से गुणा करेंगे तो अड़सठ, और अड़सठ अड़सठ ले तीन से गुणा करिएगा तो दो सौ चार आएगा। कितना आएगा दो सौ चार, दो सौ चार सेंटीमीटर स्क्वायर। क्योंकि ये साइड सेंटीमीटर में है इसलिए सेंटीमीटर स्क्वायर हम लोग लिख देंगे। तो ये था एक एग्जाम्पल। एक एग्जाम्पल और हम लोग समझेंगे, इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए, भविष्य के लिए रिवीजन मारने के लिए नोट भी कर लीजिएगा। तो स्क्रीनशॉट ले करके कॉपी पर नोट करें, उतार लीजिए इसे। अब देखिए दूसरा एग्जाम्पल हम लोग समझते हैं। दूसरा एग्जाम्पल भी इसी तरह सेम प्रोसेस लागू करेंगे इसमें भी। इसलिए देखिए क्या करते हैं, इस यहाँ से हम मिटा देते हैं, ये तो समझ लिए। एक और एग्जाम्पल समझते हैं।
एक और एग्जाम्पल, इसे हटा लेते, इरेज कर लेते, इसे भी इरेज कर लेते, इसे भी इरेज कर लेते। मीटर में सेंटीमीटर, किलोमीटर, जो यूनिट होगा लास्ट में उसी का स्क्वायर हम लोग करेंगे। सपोज that question ले लेते हैं आठ मीटर, ये ले लेते हैं ग्यारह मीटर और ये ले लेते हैं तेरह मीटर। इसी का एरिया निकालना है तो heron's formula से कैसे निकालेंगे, तो अभी तुरंत बोले, पहला काम हम लोग अर्ध परिमाप यानी सेमी पैरामीटर ज्ञात करेंगे। एस का मान, एस का मान कैसे निकलेगा, A plus B plus C, आठ प्लस, देखो ए बी सी किसी को ले सकते हैं, ग्यारह प्लस तेरह प्लस आठ, तो ग्यारह प्लस तेरह प्लस आठ अपॉन में टू हो जाएगा। तो देखिए, तो इसको जोड़ेंगे तो क्या होगा, ग्यारह और तेरह जोड़ेंगे तो चौबीस, चौबीस में आठ जोड़ेंगे तो बत्तीस बाई टू, यानी ये कट के देगा सोलह, यानी कि एस के मान कितना आया, सोलह आया। यहां से एस ज्ञात कर लिए, एस के मान सोलह आया तो त्रिभुज का क्षेत्रफल यही heron's formula होता है, एरिया ऑफ ट्रायंगल जिसे हम लोग बोलते हैं। तो समझिए ध्यान से, थोड़ी गौर से समझिएगा भाइयों। सोलह है तो सोलह लिखेंगे, एस माइनस ए, तो एस के जगह पर सोलह माइनस ए के जगह पर ग्यारह रख देंगे इंटू सोलह माइनस बी, बी के जगह पर तेरह रख देंगे इंटू एस के मान तो सोलह इसलिए सोलह पुट करते जा रहे हैं, माइनस में आठ। तो यहां से क्या आया, देखिए ध्यान से, यहां से सोलह हो गया, सोलह में से ग्यारह घट गया पाँच बच गया, सोलह में से तेरह घट गया तीन बच गया, सोलह में से आठ घटा तो आठ ही बचेगा। तो देखिए यहां से हम निकालने की कोशिश करेंगे, देखिए यहां से आठ तो बच गया ना, एक बार और ट्राई मार लीजिए। देखिए ये सोलह है, सोलह लिख दिए, ये पाँच है, पाँच लिख दिए, ये तीन है, तीन, आ इसको दो गुणे चार लिख सकते हैं या इसको भी तोड़ लेते हैं। देखिए इस तरह सोलह को चार गुणे चार कर लेते हैं, गुणे पाँच को नहीं तोड़ सकते हैं, तीन को भी नहीं तोड़ सकते हैं, आठ को दो दूनी के चार, चार दूनी के आठ तोड़ लिए। तो देखिए यहीं पर लिख लेते हैं, चार चार दो ठो है तो एक ठो चार निकल जाएगा गुणे, दो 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 ठो है तो एगो दो निकल जाएगा। लेकिन समझो इस पाँच का तीन का दो का तो पेयर नहीं लगाना, तो ये रूट के अंदर ही पाँच गुणे दो गुणे तीन हो जाएगा। पाँच गुणे तीन गुणे दो लिखो चाहे दो गुणे तीन लिखो, चार दूनी के आठ हुआ, आठ रूट के अंदर क्या क्या हो जाएगा, आठ रूट के अंदर पाँच तीन पंद्रह दूनी के तीस, आठ रूट तीस मीटर है तो मीटर स्क्वायर लिख देंगे। यहां से आठ रूट तीस मीटर स्क्वायर हम लोग का आंसर आ गया। heron's formula यही था, हीरोन सूत्र यही है। हीरोन सूत्र कोई भारी नहीं है, लोग बोलते हैं भारी लेकिन कोई भारी नहीं है। जो लोग बोलते हैं ये वीडियो उनके पास शेयर कर दो, बोल दो वीडियो देखने के लिए, कोई भारी नहीं है, बहुत हल्का एक टॉपिक है। अगर आपको ये टॉपिक समझ में आया हो तो ईमानदारी से लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों को भी सीखने के लिए वीडियो भेज देना ताकि वह भी सीख ले। तो हम लोग वीडियो को इतना ही तक अंत करते, इसको भी एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। वीडियो को अंत करते इतना ही रहने देते हैं, तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।